नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं MSME सेक्टर के बारे में, यानी कि micro Small और medium Enterprises के बारे में बात करने वाले हैं, इनकी इंपॉर्टेंस की बात करने वाले हैं। हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस पर्टिकुलर ओपिनियन आर्टिकल में जो हिंदू बिजनेस लाइन में आया था, powering MSME in the next decade of growth. तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अगले डेकेड में अगर हमें MSME में अगर ग्रोथ लाना है तो हमें क्या करना है, क्या इसकी प्रॉब्लम्स है, किन चीजों के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए, ये सब हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में। So let's begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल का आईडी सेम है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको इस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन की पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएगी। इसके अलावा StudyIQ आपके लिए लाया है comprehensive Prelims cum Mains program for UPSC 2021। For more information please download the app from Google Play Store and don't forget to hit the bell icon and subscribe to our channel StudyIQ. चलिए बात करते हैं MSME सेक्टर के बारे में और कुछ ऑब्जर्वेशन करते हैं। देखिए, MSME यानी कि micro, Small और medium Enterprises हमेशा से ही इंडियन इकोनॉमी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते आ रहे हैं। अगर हम लोग आज की बात करें, अभी की बात करें, इंडियन इकोनॉमी में MSME सेक्टर्स कितने हैं, यानी कि MSME एंटरप्राइजेस कितनी है, 6.3 करोड़ MSME एंटरप्राइजेस है और ये MSME एंटरप्राइजेस 33% ऑफ जीडीपी की तरफ कंट्रीब्यूट करते हैं। यानी कि अगर हम लोग 100 रुपए के गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसमें से 33% गुड्स एंड सर्विसेज आ रही है कहां से, MSME सेक्टर से। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है हमारे देश का। इसके अलावा काफी ज्यादा एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करता है MSME सेक्टर। अगर हम लोग बात करें six, six point three crore MSMEs जो है वो प्रोवाइड करती हैं livelihood to about 110 million people, यानी कि 11 करोड़ जॉब्स भी प्रोवाइड करती हैं MSME सेक्टर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, ये एस्टेब्लिश कर चुके हैं। अगर हम लोग बात करें MSME, आपको लग रहा होगा सर ये MSME है क्या, कैसे हम लोग इसको डिफाइन करते हैं। देखिए 2006 में MSME सेक्टर का क्लासिफिकेशन होता तो अर्लियर डेफिनेशन कुछ इस तरह था कि अगर micro हो तो इन्वेस्टमेंट 25 लाख से कम होनी चाहिए और सर्विसेज सेक्टर में इन्वेस्टमेंट 10 लाख से कम होनी चाहिए। लेकिन आपको इस अपर वाली चीज पे फोकस नहीं करना है क्योंकि डेफिनेशन रिवाइज हो चुका है। ये है नया डेफिनेशन जो पहली जुलाई 2020 से लागू हो चुका है। तो फर्स्ट जुलाई 2020 से डिस्टिंक्शन नहीं है मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज के बीच, सिंपल एकदम क्लासिफिकेशन है micro, Small और medium का। micro मतलब जहां पे इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ से कम हो और टर्नओवर 5 करोड़ से कम हो। Small मतलब जहां पे इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ से कम हो और टर्नओवर 50 करोड़ से कम हो, और medium मतलब जहां पे इन्वेस्टमेंट 20 करोड़ से कम हो और टर्नओवर 100 करोड़ से कम हो। तो आपको ये नीचे वाली चीज याद रखनी है exam पर्सपेक्टिव से, अगर आपको डेफिनेशन के ऊपर सवाल आ जाए, ठीक है।
तो ये है क्लासिफिकेशन, 1 जुलाई 2020 से ये लागू हो चुका है। अब बात करते हैं एक और ऑब्जर्वेशन की। अगर हम लोग MSME सेक्टर के बारे में बात करें, हम लोगों ने कहा कि इंडिया में MSME सेक्टर में कितनी एंटरप्राइजेस, 6.3 करोड़ एंटरप्राइजेस है, 33% जीडीपी को कंट्रीब्यूट करती हैं। लेकिन अगर हम लोग इस चीज को कंपेयर करें दूसरे देशों के साथ तो हमें प्रॉब्लम क्लियरली पता चल जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग दूसरे डेवलप्ड देशों की बात करें, जैसे कि जर्मनी है, जर्मनी में MSME का कंट्रीब्यूशन 55% है। अगर हम लोग चाइना की बात करें, चाइना में 60% कंट्रीब्यूशन आता है MSME सेक्टर से, लेकिन इंडिया में केवल 33% आता है अभी भी। यानी कि इससे एक चीज पता चल रही है कि हमारे MSME सेक्टर को प्रमोट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप किसी भी देश को देखिए वहां पे most of the GDP contribution comes from these small, medium and micro enterprises, because obvious है कि एम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगी और प्रोडक्ट्स आप जितने बनाओगे वो कॉम्पिटिटिव बनते जाएंगे धीरे धीरे धीरे, क्योंकि micro से Small बनेंगे, Small से medium बनेंगे, medium से तभी जाकर लार्ज कंपनी बन सकते हैं, राइट। तो ये ट्रांजिशन होना चाहिए। तो जितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन वहां से आएगा उतनी ही ज्यादा हमारी प्रोबेबिलिटी बनेगी कि बड़ी कंपनीज भी बनेगी। और इंडिया में दूसरा प्रॉब्लम है, एक तो MSME सेक्टर का कंट्रीब्यूशन 33% है लेकिन कम है। दूसरा ये है कि इंडिया में जो पूरी इकोनॉमी है वो सर्विसेज की तरफ थोड़ा सा स्वेड है, तो इट इज वेरी क्लियर कि MSME सेक्टर भी थोड़ा सा उसी तरफ स्वे भी रहेगा। बट इन जनरल इंडिया में अगर बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग MSMEs भी काफी अच्छा करती है, काफी कॉम्पिटेटिव है, लेकिन और भी बढ़ावा देने की जरूरत है। तो केवल 33% है। तो अभी तक हमने क्या एस्टैब्लिश किया? हम लोगों ने एस्टैब्लिश किया कि MSME सेक्टर बहुत जरूरी है और MSME सेक्टर के साथ कुछ प्रॉब्लम्स है इंडिया में। अब इसकी प्रॉब्लम्स को भी एक्नॉलेज किया है सरकार ने, लेकिन सरकार ने और भी चीज एक्नॉलेज की। सरकार ने एक्नॉलेज किया है कि MSME सेक्टर बहुत बहुत जरूरी है, राइट। उन्होंने ये कहा है कि अगले 5 साल में हम MSME सेक्टर को बढ़ावा देंगे और हम चाहते हैं कि 33% से 50% तक उसका जीडीपी कंट्रीब्यूशन बढ़े और अगले 5 साल में और भी 5 करोड़ नए जॉब्स हम बनाने वाले हैं MSME सेक्टर के थ्रू। और अगर हम लोग अभी की बात करें, देखिए MSME सेक्टर को बढ़ावा देना बहुत बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि कोविड की पैंडेमिक की वजह से हम लोग कह सकते हैं कि इकोनॉमी थोड़ा सा डिसरप्ट जरूर हो गई थी, डिमांड के ऊपर प्रॉब्लम आ गई थी, यानी कि डिमांड कम हो गई थी, MSME सेक्टर के ऊपर प्रॉब्लम जरूर बढ़ गए थे। इसके अलावा इसी दौरान भारत ने आत्मनिर्भर भारत की बात की है, भारत सरकार ने आत्मनिर्भर भारत की मुहिम छेड़ दी है, तो वहां पे MSME सेक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं हमें आत्मनिर्भर बनने के लिए। तो इसको सरकार ने भी एक्नॉलेज किया है। तो अगर हम लोगों ने इसको एक्नॉलेज किया है तो हमको क्या करना है, हमको प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करना है और कुछ सोल्यूशन बताना है। तो चलिए बात करते हैं प्रॉब्लम्स क्या है MSME सेक्टर। देखिए अगर प्रॉब्लम की बात करें, MSME सेक्टर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्रेडिट की।
देखिए, अगर इंडिया की बात करें, MSME सेक्टर मैंने आपको बताया कि 6.3 करोड़ MSME से इंडिया में, उनका टोटल क्रेडिट रिक्वायरमेंट होता है 36 ट्रिलियन डॉलर्स, लेकिन इंडिया में कितना अवेलेबल है? 16 trillion dollar credit only available है। यानी कि कितना मिसमैच है, मिसमैच है 20 ट्रिलियन डॉलर्स का मिसमैच है इंडिया में। तो ये क्रेडिट कहां से आएगा? यहां पे सरकार को इन्वॉल्व होना पड़ेगा। सरकार इंश्योर करनी चाहिए कि और भी ज्यादा क्रेडिट मिले MSME सेक्टर्स को, ताकि इकोनॉमी में बढ़ावा मिले, MSME सेक्टर को बढ़ावा मिले, जिससे अल्टीमेटली जीडीपी ग्रोथ होगी और एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी। और क्रेडिट क्रंच में और भी प्रॉब्लम आ चुकी है, क्योंकि पैंडेमिक की वजह से और लोअर डिमांड की वजह से और भी प्रॉब्लम्स ज्यादा हो चुकी है। तो यहां पे क्रेडिट प्रोवाइड करने की बहुत जरूरत है MSME सेक्टर को। इसके अलावा सेकंड मेजर प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा इनफॉर्मल है हमारा MSME सेक्टर। अगर हम लोग बात करें इनफॉर्मलाइजेशन की, देखिए मैंने कहा आपसे कि हमारे देश में 6.3 करोड़ MSMEs है, लेकिन इसमें से कितने रजिस्टर्ड है हमारे जीएसटी नेटवर्क पे? केवल 1.1 करोड़। तो बाकी क्या हुए? बाकी के हम लोग इन जनरल कह सकते हैं कि इनफॉर्मल सेक्टर में है। तो इसको फॉर्मलाइज करना बहुत बहुत जरूरी है। फॉर्मलाइज करेंगे तो कंपनी को फायदा मिलेगा, कंपनी के वर्कर्स को फायदा मिलेगा, उनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स मिलेंगी, राइट। तो इससे और भी बेहतर हो सकती है हमारी MSMEs. साथ ही साथ इंडिया में रेगुलेटरी प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा है। रेगुलेटरी प्रॉब्लम यानी कि रेड टेपिज्म हम लोग कह सकते हैं कि देखिए काफी कम्बरसम गवर्नमेंट सर्विसेज और अप्रूवल मिलती है। अगर आपको कोई बिजनेस शुरू करना है तो अभी भी इंडिया में काफी समय लगता है आपको बिजनेस स्टार्ट करने में, कंस्ट्रक्शन परमिट मिलने में, कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स कराने में, टैक्स प्रोसेस जो है काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, कम्बरसम है। ये सब प्रॉब्लम्स है। इन सब प्रॉब्लम्स को आप देख सकते हो हमारे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के साथ। Although ease of doing business में इंडिया काफी अच्छा कर रहा है, लेकिन उसके पैरामीटर्स अगर आप देखोगे, सब पैरामीटर्स वहां पे इंप्रूवमेंट की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो रेगुलेटरी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करना बहुत बहुत आवश्यक है MSME सेक्टर को बढ़ावा देना। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम इंडिया में क्या है? इंडिया में स्केलिंग अप की प्रॉब्लम है। स्केलिंग अप मतलब क्या है, मैंने आपको बताया। देखिए micro अगर एंटरप्राइज है, micro से आप बनोगे small एंटरप्राइज, small एंटरप्राइज से आप बनोगे medium एंटरप्राइज, medium एंटरप्राइज से बनोगे बिग एंटरप्राइज, राइट। लेकिन इंडिया में क्या हो रहा है? इंडिया में अगर हम लोग MSME सेक्टर की बात करें, मैंने आपको कहा कि 6.3 करोड़ MSME से, उसमें से 6.3 करोड़ आर micro इंडस्ट्रीज ओनली, केवल 0.33 मिलियन small एंटरप्राइजेस है और केवल 5000 medium एंटरप्राइजेस है। तो इंडिया में स्केलिंग अप नहीं हो रहा है, तो इसके लिए सरकार को कुछ करना चाहिए कि स्केल अप करे।
micro से small बने, small से medium बने, medium से बिग बने, तभी जाकर आपकी इकोनॉमी भी बढ़ेगी, आपकी जीडीपी बढ़ेगी, आपकी एम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ेगी देश में। तो this is very very important. तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन कर दिया। तो अगर जब प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो उसका सोल्यूशन भी देना बहुत जरूरी है। देखिए, अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव exam की तैयारी कर रहे हैं, स्पेसिफिकली अगर आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, तो मेंस में it becomes very very important. This is a classical mains idea. बहुत से स्टूडेंट्स आते हैं और बोलते हैं कि सर मैंने आंसर तो लिखा लेकिन मुझे मार्क्स ही नहीं आ रहे। ये क्यों होता है? क्योंकि आपकी थॉट प्रोसेस इन लाइन होनी चाहिए। देखिए, अगर मैंने कोई प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की है उसका सोल्यूशन आपको देना बहुत जरूरी होता है। नॉर्मली क्या होता है कि जैसे मैंने यहाँ पे क्रेडिट के बारे में लिखा हुआ है, अगर आप सोल्यूशन क्रेडिट के बारे में नहीं देंगे तो it, it shows that incoherence in your thought process. तो इसी के जुड़े हुए हम लोग सोल्यूशन की बात करते हैं। देखिए, अगर क्रेडिट क्रंच है तो इंडिया में जरूरत है एक MSME बॉन्ड मार्केट बनाने की, जहां से MSMEs can take credit. सरकार को तो जरूरत है ही, सरकार की काफी स्कीम्स चल रही है, जैसे कि मुद्रा लोन चल रहा है और भी बहुत सारी स्कीम्स है MSME सेक्टर के लिए। लेकिन अगर एक बॉन्ड मार्केट बना देंगे तो even private players can, uh, provide the money और क्रेडिट टू दीज MSME कंपनीज। इसके अलावा सेकेंड चीज है कि रेगुलेशन की बात आ गई तो इंडिपेंडेंट MSME रेगुलेटर बनाने की बहुत सारी रिकमेंडेशन आ चुकी है और इस रेगुलेटर का फोकस होना चाहिए कि फॉर्मलाइज करे MSME सेक्टर को और इंश्योर करे कि हमारे देश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आया स्पेसिफिकली फॉर MSME सेक्टर, ताकि आपको बिजनेस स्टार्ट करना ईजी हो, आपको कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्स करना ईजी हो, टैक्स भरना ईजी हो, सारी चीजें ईजी हो जाए MSME सेक्टर को, तो उससे बढ़ावा और भी मिलेगा। इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि लेबर लॉस को रिफॉर्म करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर मैंने स्केलिंग अप के ऊपर आपको बात की थी कि हम micro से small नहीं बन रहे हैं, small से medium नहीं बन रहे, medium से लार्ज नहीं बन रहे, क्वाइट ऑब्वियस। तो इसके लिए आपको लेबर लॉस को रिफॉर्म करने की जरूरत है, जहां पे राज्यों का रोल भी आ जाता है, केवल केंद्र सरकार का नहीं, राज्य सरकारों का भी यहां पे रोल आता है कि लेबर लॉस को रिफॉर्म करे ताकि स्केल अप करना और भी ईजी हो जाए, राइट। तो इसके अलावा आप और भी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और भी सोल्यूशन दे सकते हैं। तो आंसर राइटिंग में आप हमेशा याद रखिएगा कि जो इशू बताया है आप उस इशू का सोल्यूशन बताइए, ऐसा नहीं कि आपने इशू कुछ बताया और सोल्यूशन कुछ बताया। तो यही चीज होती है जहां पे आपको मार्क्स कम आते हैं, जहां पे आपकी थॉट प्रोसेस क्लियर नहीं दिखाई दी। तो this is the discussion about the MSME sector. I hope this was interesting for you. Thank you for watching. जय हिंद।